Hello everyone, I am Sarika Raj और आप देख रहे हैं Niks Classes. पिछले की वीडियो में हम लोग ने कंट्रोल फ्लो को पढ़ना स्टार्ट किया था और हमने देखा था कि कंट्रोल फ्लो तीन तरह के होते हैं। पहला डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट, दूसरा लूप स्टेटमेंट और तीसरा ब्रेक स्टेटमेंट। तो कल की वीडियो में हम लोगों ने डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट को देखा था कि वो कैसे वर्क करते हैं और वो क्या होते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग लूप स्टेटमेंट और ब्रेक स्टेटमेंट को देखने वाले हैं कि लूप स्टेटमेंट कितने तरह के होते हैं और ब्रेक स्टेटमेंट कितने तरह के होते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो please like share and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि लूप स्टेटमेंट क्या होता है। तो लूप स्टेटमेंट java programming में जरूरत इसलिए पड़ता है जब हमको कोई भी कंडीशन को चेक करके उस कोड को रिपीट करना होता है। मतलब कि लूप स्टेटमेंट हम एक तरह से सेटअप इंस्ट्रक्शन को रिपीट ऑर्डर में एग्जीक्यूट करता है और ये कैसे करता है हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो में। और ये जो लूप स्टेटमेंट होता है वो तीन तरह का होता है। एक पहला है फॉर लूप, दूसरा है while loop और तीसरा है do-while loop. और इन तीनों चीजों को हम लोग एक एक करके देखने वाले हैं कि फॉर while loop क्या करता है, do-while loop क्या करता है, while loop क्या होता है। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Niks Classes. तो सबसे पहले जानते हैं फॉर लूप क्या होता है। तो जो फॉर लूप का जो सिंटेक्स है, मतलब जो काम करता है वो सी और सी प्लस प्लस में वो, वो java में भी सेम वर्क करता है। मतलब कि फॉर लूप में हम लोग सबसे पहले लूप वेरिएबल को इनिशियलाइज करते हैं, फिर उसके कंडीशन को चेक करते हैं और उसके इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट को देखते हैं। और इन तीनों चीज़ों को हम लोग एक ही लाइन ऑफ कोड में रखते हैं, जैसा कि आप इस सिंटेक्स में देख सकते हैं। जैसे कि फॉर लूप है, उसका इनिशियलाइजेशन, फिर कंडीशन, फिर इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट। चलिए एक इसके फ्लो चार्ट से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि फॉर लूप क्या होता है। तो जैसे सबसे पहले क्या होता है, वेरिएबल को हम लोग स्टार्ट करते हैं, मतलब उसको इनिशियलाइज करते हैं, उसके बाद उसके कंडीशन को चेक करते हैं। अगर वो कंडीशन मेरा ट्रू होता है तो मेरा स्टेटमेंट मतलब इंटर करता है वो फॉर लूप के ब्लॉक में, और वो इंटर करता है फॉर लूप के ब्लॉक में, और जैसे ही स्टेटमेंट वो एग्जीक्यूट करता है और उसके बाद उसको जब नेक्स्ट इटरेशन के लिए जाना हो तो उसको अपने उस वेरिएबल को अपडेट करना पड़ता है, इंक्रीमेंट करना पड़ता है या फिर डिक्रीमेंट, जो भी करना हो वो उन दोनों चीज़ों को देखता है। अगर इंक्रीमेंट करेगा तो फिर उसके बाद उसको कंडीशन को चेक करना पड़ता है कि वो क्या वो कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है। अगर वो कंडीशन फॉल्स हो जाता है तो मेरा फॉर लूप वहां पे टर्मिनेट हो जाएगा। चलिए इस एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग फॉर लूप को समझते हैं। जैसे यहाँ पे सम वैल्यू है, एक सम नाम का वेरिएबल है जिसमें हम लोग जीरो इसको इनिशियलाइज किए हुए हैं। तो फॉर लूप यहाँ से स्टार्ट हुआ। जैसे हम एक जे वेरिएबल लिए इन टाइप का, जिसको ए वन से इनिशियलाइज किया, और कंडीशन है कि मेरा जे तब तक वर्क करेगा जब तक वो दस के इक्वल होगा, और जैसे ही जे ग्यारह होगा तो मेरा कंडीशन ब्रेक करेगा। और उसके बाद हम लोग इंटर करेंगे, जैसे अभी तो फिलहाल जे वन है तो इंटर करें, इंटर करें क्योंकि कंडीशन ट्रू है तो इसमें इंटर करेंगे तो सम में मेरा क्या हो जाएगा, सम जीरो है और जे का वैल्यू वन है, इन दोनों को प्लस करेंगे तो मेरा सम के पास वैल्यू चला जाएगा वन। और उसके बाद देन क्या होगा कि उसके बाद हम लोग इस जे को इंक्रीमेंट करेंगे वन से, और यहाँ पे जे अब वन था तो अब यहाँ पे इंक्रीमेंट करने के बाद जे वैल्यू टू हो गया। मतलब ये फॉर लूप तब तक वर्क करेगा जब तक ये कंडीशन ट्रू है। अब जैसे ही मान लीजिए ऐसे वर्क कर रहा है, कर रहा है और जैसे ही जे का वैल्यू मान लीजिए ग्यारह हो गया तो ग्यारह हो गया तो ये कंडीशन मेरा क्या हो गया, फॉल्स हो गया, तो ये इस ब्लॉक में इंटर नहीं करेगा, मतलब ये इस ब्लॉक से बाहर आ जाएगा, मतलब ये फॉर लूप टर्मिनेट हो जाएगा और उसके बाद जो भी, उसके बाद से जो भी लाइन ऑफ कोड होगा वो एग्जीक्यूट होगा। जैसे यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट है तो यहाँ पे जो भी वैल्यू को प्रिंट करना है, जैसे सम का वैल्यू जो भी हुआ होगा इस फॉर लूप की मदद से जो भी इंक्रीमेंट हुआ होगा सम का वैल्यू वो यहाँ पे सिंपली प्रिंट हो जाएगा। तो फॉर लूप ऐसे वर्क करता है और होप सो आपको ये समझ में आया होगा कि फॉर लूप का क्या काम होता है और वो क्या क्या कर क्या कर सकता है और कब वो एग्जीक्यूट होता है और कब वो टर्मिनेट होता है। अब नेक्स्ट है जावा फॉर ईच लूप। तो Java for each loop for loop का ही एक मतलब इनहांस स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, जैसे कि एरे और कलेक्शन, लाइक एरे और कलेक्शन। एरे और कलेक्शन, एक एरे के बारे में हम लोग अपने आने वाले वीडियो में देखेंगे कि एरे क्या होता है। और फॉर लूप जो होता है उसके लिए हम लोग फॉर ईच लूप जो होता है उसमें हम लोग को लूप वेरिएबल को अपडेट करने की आवश्यकता नहीं होती है। चलिए इसके एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग देख समझने की कोशिश करते हैं कि फॉर ईच लूप क्या कैसे वर्क करता है। तो सबसे पहले सिंटेक्स को देखते हैं कि जैसे फॉर लिखते हैं, टाइप वेरिएबल का टाइप लिखते हैं कि किस वेरिएबल हम इसको स्टोर करेंगे, और एक कोलोन देते हैं, और उसके बाद कलेक्शन, मतलब कि जो भी हम एरे यूज कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पे, उस ऑब्जेक्ट का नाम यहाँ पे लिखे रहते हैं, मतलब उस वेरिएबल का नाम यहाँ पे लिखते हैं। तो चलिए इस कोड की मदद से हम लोग देखने को, समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मैंने एक एरे मतलब स्ट्रिंग नाम का एक एरे बनाया, स्ट्रिंग मतलब स्ट्रिंग टाइप का, और उसका नाम मैंने नेम्स दिया है और उसमें हम लोग इस डाटा को रखा है। और इसमें प्रिंट स्टेटमेंट है, जो भी हम लोग कुछ भी प्रिंट स्टेटमेंट चाहते हैं कि print the content of the array in the name, ये सब क्या होगा इसमें प्रिंट होगा। तो फॉर ईच लूप कैसे वर्क करता है, फॉर जैसे मान लीजिए कि मैं एक स्ट्रिंग मतलब नेम नाम नेम है जो एक स्ट्रिंग टाइप का है, मतलब जो उसके टाइप वेरिएबल डिसाइड किए, और ये जो नेम्स है कोलोन के बाद जो नेम है वो मेरा कलेक्शन का नेम होता है। जैसे यहाँ पे जो मेरा कलेक्शन है वो नेम्स नाम का है, तो यहाँ पे नेम्स नाम का है। तो ये इसका काम होता है ना, वो एक एक करके इस डाटा को प्रिंट करता है, मतलब इसको अपडेट करने की आवश्यकता नहीं, वो ऑटोमेटिकली वो एक एक डाटा को प्रिंट करते जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे वेरिएबल, यहाँ पे जैसे नेम, जैसे यहाँ पे मेरा टाइप वेरिएबल नेम स्ट्रिंग था, वो क्या करेगा, इस वैल्यू को प्रिंट करेगा। तो सबसे पहले इस क्या करेंगे, पहले जैसे ये फॉर ईच लूप स्टार्ट होगा तो ये सबसे पहले अपने इस कलेक्शन नाम के मतलब एरे नाम के जो भी नेम्स के जो एरे है उस डाटा के मतलब पहले इंडेक्स पे जाएगा, मतलब जीरो इंडेक्स पे जाएगा। जीरो इंडेक्स पे मेरा जावा है तो ये जावा को सिंपली लेगा और यहाँ पे प्रिंट करना है तो उस वैल्यू को प्रिंट कर देगा। वैसे ही एक एक करके ये अपडेट होते जाएगा, अब खुद ही मतलब एक एक करके सारे वैल्यू को प्रिंट कर देगा। और जैसे ही अपने लास्ट, जैसे इसके जावा स्क्रिप्ट के बाद अब मेरा यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है तो इसके बाद क्या होगा, ये for each loop automatically terminate हो जाएगा और यहाँ पे जो भी मेरा डाटा प्रिंट हुआ वो यहाँ पे हम लोग को आउटपुट आउटपुट के रूप में शो हो जाएगा। तो फॉर ईच लूप ऐसे वर्क करता है और फॉर ईच लूप में हमें अपडेट करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जबकि हमें फॉर लूप में अपडेट करना पड़ता है और उनको एक ही लाइन में लिखना पड़ता था। अब है Java while loop. Java while loop क्या होता है, तो the.
The while loop is also use to iterate over the number of statement multiple times. और ये कैसे होता है हम लोग इसको देखेंगे। तो हम लोग सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि इसका जो लूप, जैसे फॉर लूप में क्या होता था, इनिशियलाइज करते थे, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट करते थे, तो इसमें जो होता है ना इनसाइड, मतलब इस लूप में हम लोग ना सबसे पहले कंडीशन को चेक करते हैं, मतलब सब इनिशियलाइज किए हुए हैं लेकिन इसको हम लोग इनिशियलाइज हम लोग एक इस एक, एक ही कोड में नहीं लिखते, जबकि फॉर लूप में हम लोग एक ही कोड में उसको लिखना पड़ता था तीनों चीज़ों को। तो इसमें while loop में सिर्फ कंडीशन लिखते हैं, उसके बाद उसके स्टेटमेंट के अंदर हम लोग उसमें उसका इनिशियलाइज, उसका ये अपडेट अपडेशन जो होता है वो हम लोग इसमें लिखते हैं। तो जैसा कि आप इस सिंटेक्स को देख सकते हैं, while loop है तो वाइल के अंदर हम लोग कंडीशन चेक करेंगे, तब उसका कंडीशन ट्रू होगा तो इसके अंदर लूप के अंदर आएगा और जो भी स्टेटमेंट होगा उसको एग्जीक्यूट करेगा। तो चलिए एक एग्जाम, इसका एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि यहाँ पे इंट, इंट आई नाम का एक वेरिएबल है जिसमें जी जो स्टोर है, और यहाँ पे while loop है। while loop तब तक वर्क करेगा जब तक आई का वैल्यू जो है टेन से, मतलब टेन के इक्वल है, और जैसे ही टेन से ज़्यादा हो जाए, जैसे आई का वैल्यू हम लोग टेन से ज़्यादा हो जाएगा तो वैल्यू वहाँ से while loop क्या होगा, ये break कर जाएगा। तो चलिए देखते हैं, अभी आई का वैल्यू जीरो है तो ये कंडीशन ट्रू है, तो यहाँ पे आई का वैल्यू प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद क्या करेगा, आई को अपडेट करना है, मतलब दो से अपडेट करना है। जैसे जीरो है तो यहाँ पे प्लस टू है, तो यानी आई अब क्या, आई में अब टू चला गया, अब यहाँ पे आएगा तो आई के पास अभी टू है तो टू क्या है, टेन से छोटा है, तो ये कंडीशन मतलब ट्रू है, तो यहाँ पे आई के वैल्यू को प्रिंट कर देंगे, मतलब दो प्रिंट हो जाएगा। और जैसे ही अब यहाँ पे आएगा तो दो प्लस टू मतलब दोनों मिलाकर फोर हो गया, मतलब अब आई के वैल्यू अब फोर हो गया। ऐसे इंक्रीमेंट होता है। जैसे ही आई का वैल्यू दस से बड़ा हो जाएगा तो यहाँ पे कंडीशन क्या आएगा, फॉल्स हो जाएगा और ये while loop से बाहर आ जाए। तो while loop ऐसे वर्क करता है। और ये फोर, फॉर लूप से कैसे डिफरेंट है ये भी मैंने दिखाया कि इसमें सिर्फ हम लोग कंडीशन लिखते हैं, जबकि फॉर लूप में हम लोग इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट तीनों एक ही लाइन में लिखते हैं। तो while loop और फोर, फॉर लूप में यही अंतर है। अब है do Java do while loop. Java do while loop क्या होता है, तो जावा do while loop में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले स्टेटमेंट को रन करते हैं। मतलब सबसे पहले हम do while loop में सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, पहले डू में क्या करते हैं हम लोग स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट जो भी स्टेटमेंट होता है वो होता है, उसके बाद हम लोग कंडीशन चेक करते हैं, और जो अगर कंडीशन ट्रू हुआ तो फिर वो डू, डू के पास जाता है, मतलब do while loop के पास जाता है और वहां से स्टेटमेंट को फिर से रन करेगा और फिर कंडीशन चेक करेगा। अगर वो मान लो कंडीशन फॉल्स हो गया तब जाके वो do while loop terminate हो जाता है। जैसे कि आप इस एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं, यहाँ पे आई जीरो है और यहाँ पे do while सबसे पहले do while के इंटर किए, यहाँ पे प्रिंट कर दिए आई को, तो अभी वैल्यू मेरा जीरो प्रिंट हो जाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे क्या किए, I equal to I plus two कर दिए, मतलब अब वैल्यू मेरा आई का वैल्यू क्या कर दिया हम लोग दो कर दिए, मतलब अभी हम यहाँ पे मेरा आई का जो वैल्यू है वो टू हो गया। तो अब कंडीशन चेक होगा, क्या आई का वैल्यू दस से छोटा है, तो हाँ अभी तो फिलहाल आई का वैल्यू दस से छोटा है, मतलब ये कंडीशन ट्रू है, तब देन ये do while के फिर जाएगा, यहाँ पे स्टेटमेंट के पास आएगा और यहाँ पे आई का वैल्यू प्रिंट कर देगा, मतलब जीरो से अब दो प्रिंट हो जाएगा। फिर आई का वैल्यू अपडेट हो जाएगा कि दो प्लस दो फिर फोर, यानी फोर हो गया। तब ये कंडीशन चेक करेगा क्या अभी फोर क्या टेन से छोटा है तो हाँ ये कंडीशन ट्रू है तो देन फिर उसके पास वो do while के पास जाएगा, फिर वहाँ से वो वैल्यू को प्रिंट कर देगा। और ऐसे मतलब ऐसे ऐसे प्रिंट कर मतलब कि सबसे पहले स्टेटमेंट रन होगा, उसके बाद हम कंडीशन को देखेंगे। अगर यहाँ पे बात कंडीशन मान लीजिए यहाँ पे आई का वैल्यू टेन से ज़्यादा हो गया तो यहाँ पे कंडीशन ब्रेक कर जाएगा, तब वो डू के पास नहीं जाएगा और वो सिंपली उस do while loop यहाँ से टर्मिनेट हो जाएगा और मेरा जो भी वैल्यू होगा वो हम हमें शो हो जाएगा कि क्या मेरा वैल्यू प्रिंट हुआ। तो do while loop ऐसे वर्क करता है। अब है Jump Statements. Jump Statement क्या होता है? Jump Statement का यूज हम लोग ट्रांसफर करते हैं control of program to specific statement पे। इन अदर वर्ड्स हम ये भी बोल सकते हैं कि jump statement transfer the execution control to other part of the program. और ये जो Jump Statement होता है वो दो तरह का होता है, एक ब्रेक और एक continue. चलिए break statement को जानने की कोशिश करते हैं कि break statement क्या होता है। तो break statement का यूज हम लोग कर, तब करते हैं जब हमें करंट फ्लो ऑफ program को ट्रांसफर करना पड़ता है मतलब नेक्स्ट स्टेटमेंट में। और जो break statement है वो हम लोग loop या फिर स्विच स्टेटमेंट से इसका यूज करते हैं। और ये एग्जैक्टली करता क्या है ये हम इस program के मतलब से देखेंगे कि ये कैसे वर्क करता है। जैसे यहाँ पे for loop है और यहाँ पे इसका एक प्रिंट स्टेटमेंट है और यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है कि अगर मैं जैसे आई अभी जीरो है, जैसे ही आई मतलब इंक्रीमेंट करेंगे प्रिंट करते जाएंगे, जैसे आई का वैल्यू हम अपडेट करके सिक्स कर दिए तो ये कंडीशन तो यहाँ तो ट्रू है, ये प्रिंट हो जाएगा। बट यहाँ पे जैसे यहाँ पे आएंगे हम लोग इस कंडीशन को चेक करेंगे तो यहाँ आई क्या सिक्स हो गया तो ये इक्वल हो गया, मतलब सिक्स के मतलब ये कंडीशन ट्रू हो गया, तो यहाँ ब्रेक है, मतलब ब्रेक करने का मतलब इस वाइल इस इफ कंडीशन से ये क्या करेगा, इसको ब्रेक कर देगा। मतलब यहाँ से जैसे ब्रेक हुआ तो ये कंडीशन अब सीधे चला गया, अब for loop के पास कंट्रोल चला गया और वहां से ये कंडीशन, यहाँ से ये for loop फिर नेक्स्ट एग्जीक्यूटिव मतलब सात सेवन हो जाएगा, जैसे सिक्स था तो अब सेवन हो गया, फिर ये वैल्यू को सेवन प्रिंट कर देगा। मतलब कि इस break statement हम लोग को तब जाएंगे, मतलब जाएंगे जब ये आई का वैल्यू सिक्स था और ब्रेक यहाँ से ब्रेक कर दे, मतलब इसके बाद हम लोग सीधे मतलब कंट्रोल मेरा for loop के पास चला गया। तो break statement ऐसे वर्क करता है, मतलब वो करंट फ्लो ऑफ program को ट्रांसफर कर देता है नेक्स्ट स्टेटमेंट में। मेन काम ब्रेक का यही होता है। अब है जो break statement होता है वो लेबल के साथ कैसे वर्क करता है। तो break statement जो है वो लेबल के साथ ऐसे वर्क कैसे वर्क करता है, तो हम यहाँ देखेंगे जैसे for loop है, यहाँ पे यहाँ पे for loop है, अगर यहाँ पे जो के का वैल्यू जीरो है अभी, जैसे ही अपडेट मतलब करेंगे for loop चलाएंगे तब के का वैल्यू जैसे ही फाइव होगा तो यहाँ पे इफ कंडीशन को चेक होगा, और जैसे इफ कंडीशन यहाँ पे ट्रू हुआ तो यहाँ पे ब्रेक करा, ब्रेक ए मतलब ए का जो ये जो लेबल है उसको ब्रेक कर देगा, मतलब ये कंडीशन यहाँ के बाद सीधे इस लेबल के पास नहीं जाएगा, मतलब ये बी के पास जाएगा, मतलब इस लेवल को स्किप कर मतलब हटा दिया, यहाँ से ब्रेक कर दिया इस कंडीशन को, मतलब ब्रेक एक ए, ए का जो कंट्रोल था वो ब्रेक हो जाएगा यहाँ से। तो लेवल फोर फोर यहाँ पे लेबल फॉर लूप ऐसे ब्रेक स्टेटमेंट के साथ वर्क करता है। अब नेक्स्ट है तो जावा कंटिन्यू स्टेटमेंट। अब कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या करता है, तो ये ब्रेक स्टेटमेंट से डिफरेंट होता है। मतलब ये कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज हम लोग ब्रेक लूप को ब्रेक करने के लिए नहीं करते हैं। मतलब कि ये स्पीक मतलब कि स्किप करता है वो जिस जिस ये ब्लॉक में या फिर जिस लूप में ये रहता है उस लूप को ये स्किप कर देता है, मतलब उसको एग्जीक्यूट नहीं करता है, उसको मतलब नेक्स्ट स्टेटन इटरेशन में मतलब लूप को भेज देता है, इमीडिएटली ट्रांसफर कर देता है। जैसे कि हम इस एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे दो फॉर लूप है, दोनों फॉर लूप चलेगा। यहाँ पे जे का वैल्यू जैसे फोर हुआ तो यहाँ पे ये इंटर किया, यहाँ पे कंटिन्यू है, मतलब ये क्या किया कि इस इस ब्लॉक मतलब कि फोर वाला जो पार्ट यहाँ पे जो जे का वैल्यू है ये इस कंडीशन को ब्रेक कर मतलब कि स्किप कर देगा, मतलब इस पार्ट को प्रिंट ही नहीं करेगा। मतलब यहाँ पे जो वैल्यू प्रिंट हो रहा था वो जे इक्वल टू फोर पे जब जो भी वैल्यू प्रिंट होने वाला था वो उस वैल्यू को प्रिंट नहीं करेगा, मतलब वो ट्रांसफर कर देगा यहाँ पे और इसको मतलब कंटिन्यू कर देगा, फिर यहाँ से मतलब ये वाला वैल्यू प्रिंट नहीं होगा। तो ऐसे कंटिन्यू स्टेटमेंट वर्क करता है, मतलब वो जंप कर देता है और वो नेक्स्ट स्टेट ये मतलब कि जो भी जिस कंडीशन जिस कंडीशन में वो रहता है, जिस लूप में रहता है, उस लूप को उस उस पार्ट के लिए उस पार्ट के लिए स्किप कर देता है और वो नेक्स्ट जंप कर देता है next station of the loop के। तो कंटिन्यू स्टेटमेंट वैसे वर्क करता है। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि लूप स्टेटमेंट क्या होते हैं और ब्रेक स्टेटमेंट क्या होते हैं। इन दोनों को हम लोगों ने समझने की कोशिश की और होप सो आपको समझ में भी आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जावा के अगले कॉन्सेप्ट को जानने की कोशिश करेंगे, समझेंगे कि क्या है क्या नहीं है। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Niks Classes। Thank you.